Hello friends, welcome back to Knowledge and Education Adda. दोस्तों, आज हम इडियम फ्रेज की सीरीज़ का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। So let's start. Today's first idiom is fit to hold a candle. Fit to hold a candle means गुणों में समान या तुलनीय होना, compare to someone और समथिंग। ओके, मीन्स किसी के क्वालिटीज़ और उसके बिहेवियर को किसी दूसरे पर्सन से कंपेयर करना, fit to hold a candle. Next is fixed in one's ways. Fixed in one's ways means अपने तरीके को बदलने के लिए पूरी तरह से अनिच्छुक या not wanting to change habit और रूटीन। मीन्स ऐसा पर्सन जो अपने हैबिट को या अपने काम करने के तरीकों को बदलने के लिए तैयार ना हो, तो फिक्स्ड इन वंस वेज। फिक्स्ड मतलब फिक्स्ड है ना, चेंज ना करना। वेज मीन्स तरीका, काम करने का तरीका या बिहेवियर जो वो चेंज ना करना चाहे। Next is flash in the pan. Flash in the pan means होता है success for a little time या क्षणिक सफलता, मीन्स छोटे समय के लिए या शॉर्ट पीरियड के लिए सक्सेस मिलना। फ्लैश इन द पैन, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम खाना बनाते हैं तो किचन में आपने देखा होगा कि पैन में जब हम ऑयल डालते हैं तो कभी-कभी इसमें आग की लपटें थोड़ी देर के लिए उठती है और वो आग की लपटें जो फ्लेम होता है थोड़ी देर के लिए होता है, कुछ देर बाद वो बुझ जाता है। उसी तरह से कि अगर कोई सफलता अगर आपको क्षणिक समय के लिए मिलता है तो you can say flash in the pan. Next is flea market. Flea market means होता है मार्केट ऑफ चीप और यूज्ड गुड्स, मीन्स ऐसा मार्केट जहाँ पे सस्ते सामान या इस्तेमाल किए हुए सामान या सेकेंड हैंड चीज़ें मिलती हो, that is flea market. Next is flesh and bone. Flesh and bone means निकट संबंधी या परिवार के लोग, मीन्स फैमिली मेम्बर्स और relatives. Family members and relatives को हम कह सकते हैं फ्लैश एंड बोन। ये ओल्ड इंग्लिश से लिया गया है और होली बाइबल, ये जो फ्लैश एंड बोन है, ये इडियम है, ये होली बाइबल से लिया गया है, जिसका जो कि जनरल इंडिकेशन ऑफ मैनकाइंड, वो मैनकाइंड को इंडिकेट कर रहा था। मतलब एक ओल्ड इंग्लिश डिक्शनरी थी जिसमें होली बाइबल से रिलेटेड टर्म्स या शब्द शब्दावलियों का उसमें संकलन हुआ करता था। तो ये होली बाइबल से लिया गया है ये फ्लैश एंड बोन, इसका मतलब होता है फैमिली मेम्बर्स या relatives. Next is Next is flogging a dead horse. Flogging a dead horse means waste effort on a on a lost cause, या व्यर्थ का प्रयास करना। मीन्स वेस्ट मतलब एफर्ट, ऐसा एफर्ट करना और, और जो कि जिसका कोई बेनिफिट ना हो, ठीक है, और वो व्यर्थ का हो, मतलब किसी व्यर्थ के काम में लगे रहना, एफर्ट करना और उसका कोई फल ना निकले, कोई रिजल्ट ना निकले। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स, ये सबसे पहले इसका इस्तेमाल जो है 1859 में हुआ था यूके पार्लियामेंट्री डिबेट में। यूनाइटेड किंगडम में पार्लियामेंट्री डिबेट हुआ था, पार्लियामेंट बहस हुई थी, उस बहस में 1859 में इस इडियम का सबसे पहले इस्तेमाल किया गया था। Flogging a dead horse means मरे हुए घोड़े को जगाना या गड़े मुर्दे उखाड़ना, इसका सिमिलर मीनिंग, सिमिलर इडियम ये हो सकता है। Next is fly a kite. Fly a kite means लोगों का मत जानने की कोशिश करना और try to understand opinion of other person, मतलब किसी की ओपिनियन जानना, किसी दूसरे पर्सन का पॉइंट ऑफ व्यू या ओपिनियन जानने की कोशिश करना। Try to understand opinion of other person. ये यूनाइटेड स्टेट्स से लिया गया है। यूनाइटेड स्टेट्स की एक कठबोली है, कठबोली जिसे थ्रीसर थ्रीसर्स बोलते हैं, वहाँ से लिया गया fly a kite. Next, fly in the ointment. Fly in the ointment ये इडियम हिंदी का सिमिलर मुहावरा है, जिसे कहते हैं ना कबाब में हड्डी, तो कबाब में हड्डी के जैसा सिमिलर मीनिंग है ये fly in the ointment. Means होता है जो मौज मस्ती को समाप्त कर दे या, या small defeat, small defect that spoils something valuables. Okay, ये a small defect, defect that spoils something valuables means एक छोटा सा डिफेक्ट जो किसी कीमती चीज़ को बर्बाद कर दे या नष्ट कर दे, मतलब छोटा, छोटी सी कमी एक अच्छी चीज़ को बर्बाद कर देना। Fly in the ointment, fly means मक्खी, ऑइंटमेंट मीन्स क्या होता है, मलहम होता है। तो यहाँ मरहम नहीं, यहाँ पे ऑइंटमेंट का यूज़ मेडिसिन से होगा। मान लीजिए कोई मेडिसिन है, उसको लगाने से राहत मिलती है, रिलीफ मिलता है, और उस मेडिसिन में मक्खी गिर जाए, क्या होगा, उस मेडिसिन की स्मेल जो है ख़राब हो जाएगी, तो क्या होगा, वो मेडिसिन बेकार हो जाएगी। तो that is fly in the ointment.
यहाँ ऑइंटमेंट का यूज़ एक और पर्पज़ से भी कर सकते हैं। ऑइंटमेंट मीन्स परफ्यूम, परफ्यूम के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। मतलब एक परफ्यूम या इत्र है, उसमें अगर मक्खी गिर जाए तो उसकी खुशबू जो है ख़राब हो जाएगी, तो क्या होगा, तो वो चीज़ बेकार हो जाएगा। तो मौज मस्ती को समाप्त कर देना, फ्लाई इन ऑइंटमेंट मीन्स मौज मस्ती को समाप्त कर देना। Next is fly off the handle. Fly handle, fly off the handle means बहुत अधिक नाराज़ हो जाना या loss self control. Okay, loss self control means आपे से बाहर हो जाना, सेल्फ लॉस सेल्फ कंट्रोल। तो फ्लाई ऑफ द हैंडल ये भी एक अमेरिकन फ्रेज है और इसका मतलब होता है अनकंट्रोल वे या, या लूज। या इसका इस्तेमाल ऐसे हो-, समझ सकते हैं कि जो कुल्हाड़ी है, मान लीजिए कुल्हाड़ी एक्स है, ठीक है, कुल्हाड़ी, ये कुल्हाड़ी मान लीजिए कुल्हाड़ी है और ये निकल के क्या हो जाए, निकल के गिर जाए तो क्या होगा, ये कंट्रोल से बाहर हो जाएगा। तो फ्लाई ऑफ द हैंडल मतलब इस कुल्हाड़ी का हैंडल अलग हो गया है, तो क्या होगा, ये कुल्हाड़ी कंट्रोल से बाहर हो जाएगी और, अ, जहाँ आपको इसको इस्तेमाल करना है वहाँ ना इस्तेमाल करके कहीं और गिर जाएगा। मतलब जहाँ चोट करना हो वहाँ पे चोट ना करके कहीं और गिर जाएगा, क्योंकि वो कंट्रोल से बाहर हो गया है। या आप ऐसे कह सकते हैं कि किसी का माइंड जो है आउट ऑफ कंट्रोल अगर हो गया है तो fly off the handle. Next is fly off या go off on a tangent. तो इसका मतलब, मतलब होता है कि किसी बातचीत के दौरान, किसी बातचीत के दौरान अचानक विषय बदल देना या, अ, टू सडनली स्टार्ट टॉकिंग और thinking about a new subject. Okay, to start, uh, talking या thinking about a new subject. Tangent का मतलब यहाँ पे जो, अ, आपने ट्रिगो, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा होगा, ट्रिग्नोमेट्री का एक एंगल रेशियो होता है टेंजेंट, तो उसी टेंजेंट से ये लिया गया है। तो फ्लाई ऑफ या go off on a tangent, मैंने इसका ओरिजिन देखा लेकिन कुछ खास ओरिजिन इसमें है नहीं, तो आप इसको वैसे ही लर्न कर लीजिए।
नेक्स्ट है foam at the mouth. Foam at the mouth means होता है बी एक्सट्रीमली एंग्री या बहुत अधिक नाराज होना। फोम एट द माउथ। तो इसको अब ऐसे, इसका ओरिजिन आप ऐसे देखिए कि डॉग्स या दूसरे एनिमल जो है, जिनको रेबीज नाम की बीमारी होती है, तो उनके मुँह में क्या होती है, झाग या फोम निकलने लगता है, ठीक, और वो बेहोश से होने लगते हैं। तो ऐसा लगता है उनको देखकर कि बहुत गुस्से में है, लेकिन एक्चुअली जो है वो बीमारी की वजह से उनके मुँह से झाग या फोम निकलने लगता है, लेकिन लगता है कि बहुत गुस्से में है। तो फोम एट माउथ मीन्स क्या होगा, बी एक्सट्रीमली एंग्री। अगला इडियम है follow one's nose. Follow one's nose means नाक की सीध में जाना। तो इसमें तो आप ऐसे वर्ड्स को देख के ही देख समझ सकते हैं। फॉलो वंस नोज मीन्स नाक के सीध में जाना, मतलब स्ट्रेट जाना, एकदम सीधे चले जाना। अगला है food for thought. Food for thought means an idea और सब्जेक्ट टू थिंक अबाउट, मतलब कोई सब्जेक्ट या कोई आइडिया मिलना जिसके बारे में सोचा जा सके या गहराई से विचार करने का मुद्दा। फूड फॉर द थॉट, ये, ये इडियम जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन में इस्तेमाल हुआ था। ओके, और कोई खास इसका ओरिजिन नहीं है। तो फूड फॉर द थॉट, जैसे कि खाने के लिए, ए, हमें फूड मिलता है, उसी तरह हमारे थॉट या सोचने के लिए फूड मिल जाना, मतलब सोचने के लिए कोई सब्जेक्ट मिल जाना। अगला है fool's paradise. Fool's paradise means होता है पूर्णतः गलत सोच। फूल्स मीन्स बेवकूफ़, बेवकूफ़ों का, पैराडाइज मीन्स स्वर्ग, यानी बेवकूफ़ों का स्वर्ग। और इसका इंग्लिश मीनिंग होगा कि state of happiness that is not real या बी ए शॉर्ट, मतलब, अ, ऐसा इस, अ, स्टेट ऑफ हैप्पीनेस जो कि शॉर्ट टाइम के लिए हो, बस क्षणिक, अ, खुशी हो और उसको, अ, लोग उसको बहुत लंबे समय के लिए उसको खुशी मान ले, मतलब छोटे थोड़े समय की खुशी को बहुत देर तक के लिए मान लेना, या इसको थोड़ा इंग्लिश मीनिंग से थोड़ा डिफरेंट हिंदी से है। इसका एग्जैक्ट मतलब करेक्ट मीनिंग यही होगा, पूर्णतः गलत सोच, मतलब किसी चीज़ के बारे में गलत सोचना, आ, या आ, कोई मुद्दा या ऑर्थोडॉक्स होना, है ना, या रूढ़िवादिता होना, उसमें भी ये इडियम इस्तेमाल हो सकता है, फुल्स पैराडाइज। या कोई अरियल अगर कोई है इंसान जो अपने विचारों को बदलना नहीं चाहता, ये एक पॉइंट पर अटका रहता है, तो वो भी वहाँ पे भी फुल्स पैराडाइज हो सकता है। मतलब अन ऐसी चीज़ें करना जो कि अनप्रिडिक्ट हो या अनरिलायबल हो या जो दूसरे के दूसरों के लिए अच्छा ना हो, दैट इज़ फुल्स पैराडाइज, यानी बेवकूफ़ों का स्वर्ग। Next is foot in the mouth. Foot in the mouth means अपने पैर को मुँह में डालना। तो अगर कोई पर्सन अपने पैर को अगर मुँह में डालेगा तो क्या होगा, वो मूर्ख होगा, है ना, मूर्ख होगा, अतार्किक या शर्मनाक चीज़ होगी, क्योंकि वही तो बहुत बेवकूफ़ी वाली हरकत होगी। तो इसकी इंग्लिश मीनिंग आप देख लीजिए, make an embarrassing blunder in conversation. इसकी इंग्लिश मीनिंग यही है कि कन्वर्सेशन के दौरान जो है बहुत बड़ी मिस्टेक करना। कन्वर्सेशन क्या, कोई भी काम में कन्वर्सेशन करने में या बिहेवियर में कोई मिस्टेक करना, ब्लंडर करना, तो that is foot in the mouth. मैं स्कूल में ला के ये कह सकते हैं कि बेवकूफ़ी भरा व्यवहार करना। Next is foot the bill. Foot the bill means होता है to cover the cost of something या बिल का भुगतान करना। इसका इस्तेमाल जो है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी में हुआ था 1819 में, ठीक है। और कोई खास का ओरिजिन नहीं है। Next, for good. For good means होता है फॉर एवर या हमेशा के लिए, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर इडियम है, यह फ्रेजल, ये एक फ्रेजल वर्ब भी है। फॉर गुड मीन्स होता है हमेशा के लिए। उसी जैसा सिमिलर एक इडियम है for keeps. For keeps means भी होता है फॉर एवर या परमानेंटली, हमेशा के लिए। अगला है Foregone conclusion. Foregone conclusion means होता है स्पष्ट निष्कर्ष या decision made before the decision made before the evidence for means evidence मिलने से पहले ही या साक्ष्य मिलने से पहले ही किसी चीज़ के बारे में डिसीजन ले लेना, बिना मतलब बिना प्रूफ के ही कोई चीज़ एक्सेप्ट हो जाना, universally truth you can say, मतलब इस स्पष्ट रूप से कोई चीज़ को स्पष्ट मत से किसी चीज़ को स्वीकार कर लेना, तो दैट इज फॉरगॉन कंक्लूजन। ये शेक्सपियर की आ, का की एक आ, वो है रचना है ओथेलो। ओथेलो ओथेलो जो है उनकी रचना में हीरो रहता है ओथेलो। सिक्सटीन हंड्रेड फोर में जो है ये उन्होंने ये क्या नाम कृति अपनी यानी अपनी रचना को उन्होंने लिखी थी सिक्सटीन हंड्रेड फोर में, तो उसमें वहीं से लिया गया है। फॉरगॉन कंक्लूजन इस शेक्सपियर के ओथेलो नाम के कैरेक्टर से लिया गया है। Next is forty winks. Forty winks means a small sleep और स्नूज। स्मॉल स्लीप या झपकी लेना, थोड़ी दे, देर की झपकी। फोर्टी विंग्स इसका सबसे पहले इस्तेमाल 1821 में हुआ था, जब विलियम किचनर ने, एक विलियम किचनर थे जो वो एक ऑप्टिशियन थे और टेलीस्कोप इन्वर्टर थे। इन इन्होंने इन्वेंट किया था, ऑप्टिशियन थे और इन्होंने एक टेलीस्कोप बनाया था। तो उन्होंने अपने उस टेलीस्कोप की जो गाइड होती है, self guide, self help guide होती है, मतलब एक बुकलेट होती है ना, जैसे कि आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो उसमें एक छोट बुकलेट होती दो तीन कि वो फ़ोन के बारे में बताने के लिए कि इसका फीचर क्या, फंक्शन क्या है, कैसे काम करता है। तो डॉक्टर विलियम किच किचनर ने जब अपना टेलीस्कोप बनाया था तो उस टेलीस्कोप में सेल्फ हेल्प गाइड जो बुकलेट होती है जो कि उस टेलीस्कोप के बारे में नॉलेज देता है कि कैसे काम करता है, तो उसमें उन्होंने इस इडियम का इस्तेमाल किया था फोर्टी विंग्स का। तो फोर्टी विंग्स में होता है थोड़ी देर के लिए झपकी लेना या थोड़ी देर के लिए सोना। Next is foul play. Foul play means होता है वॉयलेंट कंडक्ट या हिंसा भर, भरा काम, गलत काम या अपराध करना या डिसऑनेस्ट होना।
या तो डिसऑनेस्ट होना और टीचरस बिहेवियर, बिहेवियर डिसऑनेस्ट होना या टॉर्चरस बिहेवियर करना या हिंसा भरा काम करना। फॉल प्ले ये बॉक्सिंग से लिया गया है। बॉक्सिंग की एक मैगजीन थी जिसका नाम था the spart sparting, sorry the sporting, the sporting magazine, uh, seven, uh, 1797 में जो है इस इडियम का इस्तेमाल हुआ था, जो कि बॉक्सिंग से, बॉक्सिंग से रिलेटेड ये मैगजीन थी। Next is free for all. Free for all means a situation in which no rules, no rules या, uh, नो मेथड्स आर यूज, मीन्स ऐसा सिचुएशन जिसमें कोई नियम कानून ना हो। और हिंदी में इसका अगर देखें तो मतलब एक ऐसी व्यस्त, एक ऐसी अस्त व्यस्त एवं अनियंत्रित परिस्थिति जहाँ किसी पर कोई कंट्रोल ना हो, जहाँ किसी पर भी कोई नियंत्रण ना होना, मतलब जंगल राज यू कैन से, जैसे जंगल राज कह सकते हैं, जहाँ पर कोई रूल ना हो, कोई रेगुलेशन ना हो, तो free for all. Next is Freudian slip. Freudian slip means होता है बिना विचार किए हुए, बिना विचारे बोली हुई गलत बात, या verbal mistake in unconscious mind. Verbal mistake in unconscious mind. Unconscious mind means बेहोशी की हालत में या होश में ना होना और कुछ गलत बोल देना, बेहोशी की हालत में कोई गलत बोल देना, नशे में या बेहोशी की हालत में गलत शब्द बोल देना, फ्रूडियन स्लिप। ये इडियम जो है, अ, सिगमंड फ्रायड से लिया गया है, जो कि वो फो-, क्या थे, फादर ऑफ साइकोडायनेसिस थे। अ, ये इडियम जो है सिमल फ्रेड नाम के एक पर्सन थे, अ, जिन्हें, अ, फादर ऑफ साइको एनालिसिस कहा जाता है। मतलब वो इनका काम था कि मान, मानव बिह-, मा-, मानव का जो व्यवहार है, ह्यूमन की जो साइकोलॉजी है, मानसिकता, इंसानों की मानसिकता, उनके बिहेवियर, इनके बारे में स्टडी करना इनका काम था। तो इन्होंने ही जो है अपनी, अ, रचनाओं में या अपने थीसिस में इन्होंने इस इडियम का इस्तेमाल किया था, फ्यूडल स्लीप। इसका मतलब होता है कि बिना सोचे बिना विचारे बोली हुई गलत बात।
Next is from pillar to post. From pillar to post means होता है निरर्थक, निरर्थक रूप से इधर उधर भटकना, यानी बिना किसी काम के या बिना किसी एम के इधर उधर फालतू घूमना। मूविंग अराउंड एमलेसली, इसकी इंग्लिश मीनिंग ये होगी। इसको अब इसका ओरिजिन आप ऐसे समझिए, ये रे, जो रेस होता है, रेस, रे, रे, रनिंग रेसेस जो होता है जिसमें दौड़ते हैं, वहाँ से ये लिया गया है इडियम। इसमें क्या होता था, स्क्रैच लाइन स्टार्टिंग पॉइंट होता है। सॉरी मैंने आपको कुछ गलत बता दिया, नेक्स्ट फिर देख समझते हैं। इन द मिडिल एज, मतलब ये इडियम जो है मिडिल एज में इस्तेमाल हुआ था। इसमें क्या होता था, जब किसी पर्सन को पनिश किया जाता था तो पनिशमेंट देने से पहले, मतलब राजा जब पनिशमेंट देते थे तो पनिशमेंट करने से के पहले उसे खंबे यानी पोस्ट से बांध कर कोड़े मारे जाते थे। फिर उसे पिलरी, पिलरी जो है एक लकड़ी का एक खांचा होता था जिसमें, अ, उस, उस सज़ा देने वाले व्यक्ति को उसमें कैद किया जाता था, जिसमें उसके पैर और हाथ बाहर निकले होते थे बस, और उसको लाया जाता था दर्शक के सामने, जनता के सामने, और लोग उस पर, लोग उसे देखते थे और उस पर, अ, ताना कसते थे या उस पर मज़ा लेते थे, अम्यूज़मेंट करते थे। तो फ्रॉम पिलर टू पोस्ट, तो मतलब यही हुआ निरर्थक रूप से इधर उधर भटकना। तो उसी में पिलर वर्ड जो हुआ था, पिलर मीन्स जिस पिलर में उस पर्सन या किस कैदी को बांध कर मारा जाता था। तो from pillar to post, post मतलब जिस जगह पे मारने के बाद उनको, अ, शो केस के रूप में रखा जाता था लोगों को दिखाने के लिए। तो next is from scratch. From scratch means होता है एकदम शुरुआत से, या start doing from the beginning, start doing from the beginning. इसका ओरिजिन अब ऐसे समझे, ये ओरिजिन जो है ये रेस, रेसिंग गेम्स लिया गया है, स्पोर्ट्स लिया गया है, जिसमें स्क्रैचिंग लाइन मतलब होता है कि स्टार्टिंग पॉइंट। तो स्क्रैचिंग लाइन मतलब स्टार्टिंग पॉइंट जहाँ से द रनर को दौड़ना है, ठीक है। तो स्क्रैचिंग लाइन मीन्स होता है स्टार्टिंग पॉइंट, मतलब फ्रॉम स्टार्टिंग पॉइंट, मतलब एकदम से शुरुआत से शुरू करना। नेक्स्ट इज है, अ, फ्रॉम स्टेम टू स्टेम, मतलब from one end to other end, एक छोर से दूसरे छोर तक। तो इसको आप ऐसे ही शब्दों से समझ सकते हैं, वर्ड से पकड़ सकते हैं ना। From end stem to stem मतलब एक डाल से दूसरे डाल, डाल में पहुँच कूदना, जैसे बंदर लोग कूदते एक डाल से दूसरे डाल पर, मतलब एक छोर से दूसरे छोर पे पहुँच जाना।
Next is fuddy duddy. Fuddy duddy means होता है पुराने विचारों का व्यक्ति या स्टफी और foolish, foolishly old fashion person. Stuffy और foolishly old fashion person. Stuffy means होता है स्टफ, स्टफ मीन्स क्या होता है? कठोर, मतलब जो अडिग रहे, अपने, अपने में अडिग रहे। फुलिशली ओल्ड फैशन मतलब ओल्ड फैशन पर्सन जो अब अपने में परिवर्तन ना चाहता हो, अपने विचारों में या अपने बिहेवियर में वो चेंजेस ना चाहता हो, तो दैट इज़ फडी डडी। तो फडी डडी इसका कि कोई लिटरल मीनिंग नहीं है, लेकिन ये अमेरिकन ओरिजिन से लिया गया है, ठीक है। तो इसका सबसे पहले इस्तेमाल जो है टेक्सास न्यूज़पेपर, टेक्सास का न्यूज़पेपर द, अ, गैल्वस्टोन डेली न्यूज़ में 1889 में इस ये प्रिंट हुआ था। तो डडी जो है ये स्कॉटिश टर्म है, स्कॉटिश एक शब्द है, इसका मतलब होता है रैग्ड। रैग्ड मतलब क्या होता है? रैग्ड में चीथड़ा या पुराना या घिसा पिटा। और फडी का, अ, लिटरल मीनिंग होता है, ये भी एक स्कॉटिश वर्ड है, इसका मीनिंग होता है, अ, नि-, नितंब या बटक, इसका मतलब होता है बटक्स, नितंब, है ना। तो आई होप समझ में आ गया होगा आपको। Next is full Monty. Full Monty means होता है एवरीथिंग विच इज नेसेसरी, यानी मीन्स सभी चीज़ें। तो फुल मोंटी जो है ये, ये भी एक ब्रिट-, ब्रिटिश वर्ड इडियम है। फुल मोंटी मतलब होता है ये, अ, एक पर्सन थे जिनका नाम था मॉन्टेग्यू बर्टन, ठीक है। ये कौन थे? ये ब्रिट, अ, वो जो आउटफिट्स, मतलब जैसे कि, अ, आपने देखा कि इंडिया में बिग बाज़ार है, तो बिग बाज़ार के जैसे ही, बिग बाज़ार नहीं कह सकते, मतलब एक कंपनी थी जो आउटफिट्स बनाती थी या साजो सामान की सप्लाई करती थी, उसका एक नेटवर्क था। तो मॉन्टेग्यू बर्टन जो है एक पर्सन थे जिनका काम, उनका बहुत सा एक, एक, एक उनकी इंडस्ट्री थी जो साजो सामान बनाते थे या उन, उनको बना के सप्लाई करते थे। तो ठीक है, तो वहीं से, अ, ये इडियम लिया गया है। इसका मतलब होता है, अ, कंप्लीट थ्री पीस सूट। तो वो जब वो अप, अपने आउटफिट्स बेचते थे तो उसमें एक टर्म इस्तेमाल होता था जिसका मतलब फुल मोंटी। फुल मोंटी मतलब होता है तीन piece suit, three piece of suit. Full Monty मतलब थ्री पीस ऑफ सूट। तो थ्री पीस, तो तीन पीसों का सेट, सॉरी तीन सूटों का सेट वो वो बेचते थे। मतलब एक ऑफर दिया जाता था तीन पीस, तीन सूट का सेट। तो फुल मोंटी मतलब ये होता था द थ्री पीस सूट। तो उसको कोई ख़ास लिटिल मीनिंग नहीं है, जिसको ऐसा समझ लीजिए फुल मोंटी मीन्स होता है सभी चीज़ें। Next is full of beans. Full of beans means ऊर्जा से भरा या to be full of energy या enthusiastic. To be full of energy या इंथुजियास्टिक। इंथुजियास्टिक मीन्स होता है उत्सुकता होना, उत्सुकता होना या एनर्जी से या ऊर्जा से भरपूर होना। ये इडियम जो है कैसे है इसको समझिए। ये यूरोपियन इडियम है, यूरोपियन टर्म से लिया गया है। यूरोप में फोर्टीन सेंचुरी में जो है हॉर्स जो घोड़े हैं उनको एक अलग तरीके का एक चारा खिलाया जाता था, ठीक, वो चारा उनके लिए उगाया जाता था, ठीक है। तो इस तो जब घोड़े पालने वाले जो इसके मालिक थे उन्होंने इस चारे को जब उगाया और उनको जब खिलाया तो खाने के बाद देखा कि उनके घोड़ों में एक नई ऊर्जा, एक नई एनर्जी आ गई है उस चारे को खिलाने के बाद। तो फुल ऑफ बीन्स मीन्स सही हुआ कि ऊर्जा से भरा हुआ। Next is in full swing. In full swing means in full operation या पूर्ण गति में या at highest level of activity, at the highest level of activity या in full operation. Full swing means होता है। ये तो क्रिकेट का टर्म है फुल स्विंग, जो बॉल जब थ्रो करते हैं ना स्विंग होता है। स्विंग मीन्स क्या होता है? स्विंग मीन्स होता है घूमना, मूव करना, है ना। ये मान लीजिए बॉल है, ये मूव कर रही है, मूव करते हुए आगे बढ़ रही है, तो full swing means in full performance या in full operation. Next is full throttle. Full throttle means होता है पूरी ऊर्जा एवं जोश से, पूरी ऊर्जा या जोश से, या मूविंग और progressing as fast as possible.
Next is fullness of time. Fullness of time means उचित समय पर, उचित, उचित समय पर या in a, in an appropriate amount of time. Okay friends, आज का इडियम फ्रेज यहीं तक रखते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा और आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी आपको मिल जाएगा। थोड़ा टाइम लग जाता है लेक्चर डालने में, लेकिन, अ, विश्वास मानिए इसको मैं ज़रूर कंप्लीट करूँगा। तो इसको आप अपने दोस्तों को, अ, शेयर करिएगा, इसको अच्छे से देखिए, इसका नोट्स बना लीजिए। Okay, okay, thank you for watching.